हेलो दोस्तों, हमारे YouTube channel enjoy study life YouTube channel में आप सभी मित्रों का बहुत बहुत स्वागत है। तो मित्रों, आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में Rajasthan cho के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, मैंने आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनाए हैं जो आपके Rajasthan cho के पेपर में पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, एक स्वस्थ मनुष्य का हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? तो दोस्तों, आपसे क्वेश्चन में पूछा है, एक स्वस्थ मनुष्य का हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? पचास बार, साठ बार, सत्तर बार, बहत्तर बार। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर बताएं। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा बहत्तर बार। इसका राइट आंसर हो जाएगा बहत्तर बार। एक स्वस्थ मनुष्य का हृदय एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य के शरीर का तापमान कितना होता है? तो दोस्तों, आपसे क्वेश्चन में पूछा है मनुष्य का शरीर का तापमान कितना होता है? सैंतीस डिग्री सेल्सियस से अंठानवे डिग्री चार फ़ारेनहाइट। सेकंड ऑप्शन है अड़तीस डिग्री सेल्सियस से अस्सी डिग्री पाँच फ़ारेनहाइट। थर्ड ऑप्शन है चालीस डिग्री सेल्सियस से सत्तर डिग्री छः फ़ारेनहाइट। और फोर्थ ऑप्शन है पैंतालीस डिग्री सेल्सियस से पचास पॉइंट सात फ़ारेनहाइट। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर बताएं, फटाफट इसका राइट आंसर बताएं, क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा सैंतीस डिग्री सेल्सियस से अंठानवे डिग्री फोर फ़ारेनहाइट। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए वाला ऑप्शन हो जाएगा, फर्स्ट वाला। मनुष्य का शरीर का तापमान सैंतीस डिग्री सेल्सियस से या या अंठानवे डिग्री फोर फ़ारेनहाइट होता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्लूकोमा रोग शरीर के किस अंग से संबंधित है? तो दोस्तों, आपसे क्वेश्चन पूछा है ग्लूकोमा रोग, क्या पूछा है आपसे? ग्लूकोमा रोग पूछा है जो शरीर के किस अंग से संबंधित है? आँख, कान, नाक, गर्दन। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर बताएं। दोस्तों, इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके Rajasthan cho के पेपर में पूछे जाते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, तो फटाफट इसका राइट आंसर बताएं।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आँख। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा आँख। ग्लूको ग्लूकोमा रोग शरीर के आँख से संबंधित रोग है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आँख। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आँख। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूध में कौन सा विटामिन नहीं होता है? तो दोस्तों दूध में कौन सा विटामिन नहीं होता है? आप दूध रोज पीते होंगे तो बताएं दूध में कौन सा विटामिन नहीं होता है? Vitamin C, vitamin B, vitamin E, vitamin D. तो बताएं कौन सा विटामिन नहीं होता है दूध में, फटाफट कमेंट करें। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा विटामिन सी। क्या हो जाएगा राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा विटामिन सी। दूध में <clears throat> विटामिन सी नहीं होता है। तो दोस्तों जो दूध होता है उसमें विटामिन सी नहीं होता है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा विटामिन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से कौन सा रोग होता है? तो दोस्तों आपसे पूछा है मादा एनाफिलीज के मच्छर के काटने से कौन सा रोग होता है? मलेरिया, टाइफाइड, खांसी, पीलिया। <clears throat> तो फटाफट इसका राइट आंसर बताएं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर बताएं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मलेरिया। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा मलेरिया। मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से मलेरिया रोग होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है मलेरिया। इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों मलेरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? तो दोस्तों आपसे क्वेश्चन में पूछा है मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है। तो बताएं सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? स्टेपीज, फीमर, अल्ना, रेडियस। तो दोस्तों इसका राइट आंसर बताएं, फटाफट इसका राइट आंसर बताएं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्टेपीज। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा स्टेपीज। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी होती है स्टेपीज हड्डी होती है जो सबसे छोटी होती है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा स्टेपीज। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है? तो दोस्तों अब क्वेश्चन में पूछा है आपसे सबसे बड़ी हड्डी, मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी आपको बताना है। फीमर, फिबुला, टीबिया, पटेला। तो दोस्तों इसका राइट आंसर बताएं, फटाफट कमेंट करें इसका राइट आंसर।
क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा फीमर। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा फीमर। मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी फीमर हड्डी होती है, फीमर। दोस्तों जो ये फीमर हड्डी है वो जांघ की हड्डी होती है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा फीमर। थैंक यू दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और साथ में ही बेल आइकन का बटन जरूर दबा दें ताकि दोस्तों हमारी आने वाली नेक्स्ट वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। अगर दोस्तों आपको और अच्छी तैयारी करनी है Rajasthan CHO की या mpcho की या यूपी cho की, नॉर्थ सेट की, तो दोस्तों हमारी गूगल प्ले स्टोर पर ऐप है एच टी एम के अकेडमी। तो दोस्तों आप उस ऐप को डाउन।